नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने channel airforce exam paper में। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम लोग airforce y group के लिए रागा के मॉक टेस्ट को सॉल्व करेंगे। और दोस्तों ये आज का मॉक टेस्ट नंबर तीन है। अगर आपने इससे पहले के मॉक टेस्ट सॉल्व नहीं किए हैं तो इससे पहले के मॉक टेस्ट का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया गया है, वहाँ से जाकर आप सही मॉक टेस्टों को जरूर सॉल्व कर लें। और दोस्तों आप लोग इस मॉक टेस्ट को पूरा सॉल्व करेगा और वीडियो के लास्ट में कमेंट बॉक्स में बताइएगा कि आज आपने कितना स्कोर किया है। दोस्त अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी प्रेस कर लें। देखिए क्वेश्चन नंबर एक, निम्नलिखित में से कौन सा विद्वान भारत में महमूद गजनवी के साथ जुड़ा था? दोस्तों आपको यहाँ पर चार ऑप्शन दिए गए हैं और इनमें से आपको बताना है कौन सा ऑप्शन इस क्वेश्चन के लिए करेक्ट आंसर होगा। दोस्तों तो दोस्तों यहाँ पर आपका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, अल बरूनी। ठीक है, भारत में महमूद गजनवी के साथ जुड़ा था मतलब कौन सा विद्वान, तो उसका नाम क्या था? अल बरूनी। ठीक है, अल बरूनी जो था वो महमूद गजनवी के साथ जुड़ा हुआ था, तो ऑप्शन नंबर ए वाला यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। देखिए इसके बाद क्वेश्चन नंबर दूसरा, दूसरे को दोस्तों यहाँ पर पढ़िएगा क्या कह रहा है, कोच्चि रिफाइनरी निम्नलिखित में से किस क्षेत्र के अंतर्गत आती है? तो कोच्चि रिफाइनरी जो आती है वो आती है संयुक्त क्षेत्र के अंदर। ठीक है, संयुक्त क्षेत्र के अंदर, तो ऑप्शन नंबर बी वाला यहाँ पर राइट आंसर होगा, संयुक्त क्षेत्र। इसके बाद दोस्तों आपके लिए क्वेश्चन नंबर तीन पढ़िएगा, इसे क्या कह रहा है, अंग्रेजों ने रैयतवाड़ी व्यवस्था सर्वप्रथम आरंभ की थी, मतलब कहाँ पर सर्वप्रथम आरंभ की थी? तो ये की थी मद्रास प्रेसिडेंसी में, तो ऑप्शन नंबर डी वाला यहाँ पर राइट आंसर होगा कि अंग्रेजों ने रैयतवाड़ी व्यवस्था सर्वप्रथम मद्रास प्रेसिडेंसी में आरंभ की थी। देखिए इसके बाद आपके लिए अगला प्रश्न क्या है, नंबर चार, निम्नलिखित में से किस सागर का खारापन सबसे अधिक है? तो खारापन सबसे अधिक किस सागर का है? यहाँ पर भी आपको चार ऑप्शन दिए गए हैं और दोस्तों यहाँ पर आपका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, मृत सागर। ठीक है, नाम याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट प्रश्न आपके लिए है, इंपॉर्टेंट है क्योंकि यहाँ पूछा गया है खारा पानी सबसे अधिक किस सागर का है, मृत सागर का है। ठीक है, ऑप्शन सी वाला यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। और दोस्तों इसके बाद देखिएगा नंबर पाँच, पाँच नंबर को देखिए क्या कह रहा है, उपराष्ट्रपति को उसके पद से निम्न में से किसके प्रस्ताव के द्वारा हटाया जा सकता है? तो इसे हटा सकते हैं उपराष्ट्रपति को राज्यसभा के द्वारा। ठीक है, राज्यसभा, तो यहाँ पर देखिएगा ऑप्शन नंबर ए वाला यहाँ पर राइट आंसर होगा, राज्यसभा के प्रस्ताव के द्वारा उपराष्ट्रपति को हटाया जा सकता है। दोस्तों आप सभी को पता होगा संसद के कितने सदन होते हैं, तो संसद के दो सदन होते हैं, लोकसभा और राज्यसभा। ठीक है, इन्हें भी याद रखिएगा। इसके बाद दोस्तों आपके लिए क्वेश्चन नंबर छः देखिएगा यहाँ पर क्या कह रहा है, श्वसन में ऊर्जा उत्पादित होती है, मतलब किस रूप में उत्पादित होती है श्वसन में ऊर्जा? तो दोस्तों यहाँ पर आपके लिए चार ऑप्शन दिए गए हैं यहाँ पर भी, और यहाँ पर आपका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी वाला एटीपी के रूप में। ठीक है, एटीपी के रूप में होती है, याद रखिएगा आप लोग। इसके बाद दोस्तों देखिएगा अगला प्रश्न क्या है, नंबर सात, सात नंबर कह रहा है अठारह दिसंबर दो को किस राज्य में राष्ट्रीय कैंसर संस्थान खोला गया था? तो खोला गया था उत्तर प्रदेश में। तो ऑप्शन बी वाला यहाँ पर राइट आंसर होगा कि 18 दिसंबर 2018 को उत्तर प्रदेश में राष्ट्रीय कैंसर संस्थान खोला गया था। इसके बाद आठ नंबर देखिएगा, आठ नंबर है कंप्यूटर का कौन सा भाग प्रयोग के संपादन को सिलेक्ट, इंटरप्रेस और मॉनिटर करता है? तो इसका नाम है दोस्तों ऑप्शन डी वाले में लिखा हुआ है सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट, ठीक है। सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट कहते हैं सीपीयू, इसकी फुल फॉर्म है ये, ठीक है, याद रखिएगा इसे भी, और यहाँ पर भी इस प्रश्न को भी याद कर लीजिएगा। इसके बाद दोस्तों आपके लिए अगला प्रश्न क्या है देखिएगा यहाँ पर नंबर नौ। अब दोस्तों यहाँ पर गणित का सवाल आपके लिए आ चुका है, चार की पावर पाँच कामा चार की पावर आठ और चार की पावर बारह और चार की पावर सात लिखा है का लघुत्तम समापवर्तक ज्ञात कीजिए। अब आप सभी जानते हैं इसका मतलब होता है एलसीएम, लासा याद कीजिए। अब लासा कैसे निकालेंगे, आपको यहाँ पर देखना है क्या इन सबका बेस समान है, मतलब आधार बराबर है, तो बिल्कुल सही है। देखिए चार की घात पाँच लिखा हुआ है, फिर लिखा है चार की घात आठ और लिखा है चार की घात बारह और लिखा है चार की घात सात। तो यहाँ पर देखिए सबका आधार कितना है, सबका आधार आपका है चार। तो दोस्तों जब भी सभी संख्याओं का आधार समान होता है तो वहाँ पर आप देखते हैं घातें, किसकी घात ज़्यादा है, ठीक है, ज़्यादा घात वाली आपकी होती है लासा। बात को समझिए दोस्तों यहाँ पर कि जिसकी घात ज़्यादा, घात देखिए बारह है बड़ी, तो ये क्या होगा, ये इसका हो जाएगा लासा। अगर दोस्तों यहाँ पर कहता कि मासा क्या होगा, तो मासा निकालने के लिए देखते हैं अगर आधार समान हो तो छोटी घात, तो छोटी घात है पाँच, तो इसका मासा कितना हो जाएगा पाँच। तो मैंने यहाँ पर दोनों आपको बता दिए कॉन्सेप्ट कि लासा निकालने के लिए घात बड़ी वाली होती है और मासा निकालने के लिए छोटी घात। यहाँ पर पूछा गया लासा, तो आपका ऑप्शन नंबर कौन सा करेक्ट हुआ, सी वाला करेक्ट हुआ, ठीक है, चार की पावर बारह। देखिए इसके बाद क्वेश्चन नंबर दस, यहाँ पर पढ़िएगा क्या कह रहा है, अगर किसी संख्या के सत्तर परसेंट में सत्तर जोड़ा जाता है तो उसका परिणाम एक सौ पचास का सत्तर परसेंट होता है, वह संख्या क्या है। तो इस सवाल को लगाने के लिए सबसे पहले तो आपको संख्या माननी है, और मानने के लिए तो हम मान लेते हैं एक्स। अब देखिएगा सवाल, ठीक है, सवाल कह रहा है किसी संख्या के सत्तर परसेंट मतलब एक्स के सत्तर परसेंट का मतलब सत्तर बटा सौ, ठीक है, एक्स का सत्तर बटा सौ में सत्तर जोड़ा जाता है, में सत्तर ऐड कर दिया गया, जोड़ दिया गया, तो उसका परिणाम डेढ़ सौ का सत्तर परसेंट होता है। उसका परिणाम क्या होता है, डेढ़ सौ का सत्तर परसेंट इतना होता है, ठीक है, इतना। अब देखिए यहाँ पर इतना पता लग गया आपको है। अब इसको सॉल्व करना है आपको, देखिए कैसे सॉल्व करेंगे, जीरो जीरो आपका खत्म होगा जीरो जीरो से, ठीक है, आपका यहाँ पर कितना हो गया, देखिए जीरो ये भी खत्म हो गया, आपका हो गया है सात एक्स, ठीक है, ये खत्म हो गया, सात एक्स बटा दस प्लस का सत्तर बराबर कितना हुआ, पंद्रह सत्तर हुआ एक सौ पाँच। तो आपका इतना आ चुका है। अब दोस्तों आपको आगे देखना है, ठीक है, आगे क्या होगा, तो यहाँ पर हम लोग निकाल लेंगे सात एक्स बटा दस क्या हो जाएगा, तो आपका निकल जाएगा सात, देखिएगा सात एक्स बटा दस बराबर, देखिए एक सौ पाँच से सत्तर जाएंगे तो आपके बचेंगे पैंतीस, ठीक है। अब सात से काटेंगे सात इक्कन सात और सतपत पैंतीस, तो आपका बचा है पाँच, तो आपका हो जाएगा एक्स बराबर पाँच गुणा दस।
तो निकल के आ गया आपका है पचास। अब दोस्तों यहाँ पर पूछा गया संख्या, तो हमारी संख्या निकल के आ गई पचास। ऑप्शन देखेंगे तो डी वाला ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर होगा, ठीक है दोस्तों। अगर आपको सवाल अच्छी तरीके से समझ में आ रहे हो तो वीडियो को लाइक जरूर करें, और दोस्तों अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को अपने दोस्तों के पास भी शेयर कर दें। देखिए इसके बाद आपके लिए क्वेश्चन नंबर ग्यारह। अब देखिए यहाँ पर बिल्कुल ध्यान से पढ़िएगा, तभी आप इस प्रश्न का आंसर बिल्कुल सही कर पाएंगे। यहाँ पर कह रहा है सोलह सौ रुपये का साधारण ब्याज दो वर्ष चार महीने में दो सौ बावन रुपये होता है, तो ब्याज की दर प्रतिवर्ष कितनी होगी। प्रतिवर्ष की बात की गई दोस्तों, तो यहाँ पर आपको काम करना पड़ेगा। यहाँ पर आपको जो समय रखा है, समय है दो वर्ष और चार महीना, आपको इसको टोटल वर्ष में चेंज करना है। जैसे लिखा है दो वर्ष, तो आपका दो वर्ष तो आपका दो वर्ष रहेगा, लेकिन यहाँ लिखा है चार महीना, तो आपको लिखना पड़ेगा चार और एक, जो आपको सोचना यहाँ पर है कि एक साल में बारह महीने होते हैं, तो इसे वर्ष में चेंज करेंगे तो आप यहाँ पर बारह से भाग करेंगे, ठीक है, तो बारह वर्ष, तो आपका इतना वर्ष टोटल हो गया है। अब इसको हल करना आपको है, तो देखिए चार इक्कन चार और आपका हो जाएगा चार तीन बारह। अब इसको सॉल्व करेंगे हो जाएगा तीन दूना छः एक सात, तो आपका हो जाएगा सात बटा तीन वर्ष, ठीक है। अब यहाँ पर हमने समय निकाल लिया है सात बटा तीन वर्ष, ठीक है, सात बटा तीन वर्ष समय आ चुका है। अब सवाल को लगाइएगा, सोलह सौ रुपये का साधारण ब्याज दो वर्ष चार माह में दो सौ बावन रुपये होता है। इसका मतलब ब्याज आपको देखा है, सूत्र होता है साधारण ब्याज बराबर मूलधन गुणा दर गुणा समय बटा सौ। तो यहाँ पर आपको लिखना है दो सौ बावन बराबर, ठीक है, दो सौ बावन बराबर मूलधन कितना है सोलह सौ रुपये है, सोलह सौ गुणा दर कितना है, दर नहीं पता है आर, गुणा समय कितना है सात बटा तीन वर्ष, तो सात बटा तीन, और पूरे के बटे में कितना करना हमें करना है सौ। अब इसके बाद हमारा आंसर आएगा निकल के, हमें काटना पड़ेगा यहाँ पर। तो देखिए दो जीरो से आपके दो जीरो कैंसिल हो जाएंगे यहाँ पर। अब आपका यहाँ पर कितना हो गया वो भी देख लीजिएगा, आपका यहाँ पर हो जाएगा दो सौ बावन, ठीक है, गुणा हो जाएगा तीन, अपान में कर देंगे हम लोग सोलह गुणा सात बराबर आपका बचा आर, ठीक है। यहाँ पर दर निकलेगी आपकी, तो देखिए यहाँ पर क्या आ जाएगा उसे समझिएगा। यहाँ पर देखिए सात से काटेंगे सात इक्कन सात, ये आपका गया सात यहाँ इक्कीस बचा चार, सात छंग बयालीस। अब चार से काटेंगे चार छिक्कू सोलह, और देखिए चार नेम आपका हुआ कितना छत्तीस, तो आपका इतना हो गया है। अब इसके बाद में नहीं कटेगा, तो आपका यहाँ पर निकल के आएगा देखिए नौ तिया हो जाएगा, देखिए नौ और तीन गुणा होगी तो हो जाएगा सत्ताईस बटा हो जाएगा आपका चार, सत्ताईस बटा चार आपको यहाँ पर कहीं दिख रहा है, कहीं नहीं दिख रहा है, तो आपको इसे हल करना है। तो चार छंग चौबीस बटा तीन बटा चार परसेंट, ठीक है, तो आपका इतना आएगा। तो ऑप्शन देखेंगे हम लोग यहाँ पर डी वाला आंसर करेक्ट आंसर होगा, ठीक है, छः सही तीन बटा चार परसेंट ऑप्शन नंबर डी में आपको दिख रहा है, तो ऑप्शन डी वाला यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। देखिए दोस्तों इसके बाद भी आपके लिए अगला प्रश्न क्या यहाँ पर है, क्वेश्चन नंबर बारह को यहाँ पर देखते हैं हम लोग। लिखा हुआ है दो संख्याओं का अनुपात दो अनुपात तीन है एवं लासा बहत्तर है, मासा ज्ञात कीजिए। दोस्तों यहाँ पर आपको सबसे पहले तो एक बात याद रखनी यहाँ पर है, देखिए संख्याओं का अनुपात रखा है दो अनुपात तीन, और दोस्तों आपको एक बात और पता है कि मासा क्या होता है। मासा का मतलब होता है जो दोनों में हो, मासा का मतलब कॉमन जो दोनों में हो, तो हम यहाँ मासा मान लेंगे इसका एक्स। अगर हम इसका मासा एक्स मान लेंगे तो आपकी संख्याएं हो जाएंगी दो एक्स और तीन एक्स। आप कहेंगे क्यों हो जाएंगी, क्योंकि मासा दोनों में होता है कॉमन, तो कॉमन को हम यहाँ पर गुणा कर देंगे तो आपका हो गया एक दो एक्स, एक हो गया आपका यहाँ पर तीन एक्स। अब यहाँ देखिए क्या कह रहा है, लासा कितना है, लासा है बहत्तर। अब आपको यहाँ पर सोचना है संख्याओं का गुणनफल बराबर होता है सूत्र लासा गुणा मासा। तो हम लोग यहाँ पर क्या करेंगे, सिंपल सा काम करेंगे, एक दो एक्स गुणा तीन एक्स बराबर, देखिए लासा है बहत्तर गुणा मासा कितना है एक्स, ठीक है। तो आपको सूत्र आपने लगा दिया यहाँ पर है। अब इसको सॉल्व करेंगे, एक्स से आपका एक्स कैंसिल आएगा, यहाँ पर आपका हो गया है छः एक्स बराबर बहत्तर, तो एक्स का मान निकालिए छः इक्कन छः, छः दूनी बारह, एक्स का मान आपका आ चुका है यहाँ पर बारह। पूछा गया संख्याओं का मासा, तो देखिए मासा मारा था हमने एक्स, एक्स का मान कितना आ गया बारह, तो ऑप्शन नंबर डी वाला यहाँ पर राइट आंसर होगा, ठीक है बारह। बिल्कुल सिंपल तरीके से दोस्तों मैंने यहाँ पर आपको सवाल बता दिया है, अच्छी तरीके से सवाल को समझिएगा और इसके बाद में देखिएगा अगला प्रश्न। अगर दोस्तों आपके सवाल समझ में आ रहे हों तो इस वीडियो को अपने दोस्तों के पास शेयर भी कर दीजिएगा। देखिए दोस्तों क्वेश्चन नंबर तेरह यहाँ पर आ चुका है और तेरह नंबर आपसे क्या कह रहा है उसे भी समझिएगा। यहाँ पर देखिएगा, एक आदमी बगीचे में इक्यावन सौ चौरासी संतरे के पेड़ ऐसे बोता है कि एक पंक्ति में जितने संतरे के पेड़ हैं उतनी पंक्तियां हैं, मतलब पंक्तियां और संतरे के पेड़ बिल्कुल बराबर हैं, मतलब इस टाइप से, ठीक है, बिल्कुल इस जितनी पंक्तियां हैं उतने ही स्तंभ इस तरह हैं। तो इसका मतलब दोस्तों होता है, इस सवाल को लगाने के लिए हम निकालते हैं इसका वर्गमूल, ठीक है। इसका क्या निकालते हैं हम लोग, इसका निकालते हैं हम लोग वर्गमूल। तो आपको यहाँ पर दोस्तों वर्गमूल निकाल देना है। इक्यावन सौ चौरासी आपका यहाँ पर लिखा हुआ है, इसका निकालना है आपको वर्गमूल। तो यहाँ पर देखिए सात सत्ते आपका हो जाएगा कितना होगा, ये हो जाएगा आपका उनचास, ठीक है, आपका यहाँ बचा दो, आपका ये हो गया सात सात चौदह, अगली संख्या उतारेंगे हो जाएगा चौरासी। अब देखेंगे चौदह दूनी अट्ठाईस, तो मतलब दो बार यहाँ पर और चला जाएगा, तो आपका कितना हो गया यहाँ पर, बिल्कुल आपका निकल गया चुका है बहत्तर। ये मैंने दोस्तों आपको वर्गमूल बताया भाग विषय लगाना, तो भाग विषय मैंने इस वर्गमूल लगा दिया है और आपका ऑप्शन नंबर बी वाला यहाँ पर राइट आंसर हो रहा है, ठीक है। इसके बाद दोस्तों अगर आप चाहें तो इसे और तरीके से लगा सकते हैं। देखिए इसका वर्गमूल निकालने के तरीके और हैं। यहाँ पर देखिए चार है लास्ट में, तो आपको देखना है किसके वर्ग में लास्ट में चार आता है। तो देखिए एक तो दो का वर्ग होता है तो चार आता है, और एक आठ का वर्ग होता है तो आता है चार, ठीक है। तो इसका मतलब है कि जब इसका वर्गमूल निकाल देंगे तो लास्ट में या तो दो आएगा या तो आपका आठ आएगा। यहाँ पर ऑप्शन को देख लेते हैं तो आपको बी वाले में आपको सिर्फ दो दिख रहा है, बकाया किसी में नहीं है, तो इसका मतलब ऑप्शन बी वाला करेक्ट हो गया, ठीक है। तो इस प्रकार से भी आप देख सकते हैं, नहीं तो आप निकाल के भी देख सकते हैं। देखिए दोस्तों इसके बाद में आपके लिए अगला प्रश्न क्या है, नंबर चौदह, वह संख्या कौन सी है जो अस्सी से एक अस्सी से बीस परसेंट अधिक है। अस्सी से बीस परसेंट अधिक है मतलब जैसे मान लीजिए हम कहें बात संख्या कौन सी है जो सौ से बीस परसेंट अधिक है, तो सौ से बीस परसेंट मतलब है एक सौ बीस हो जाएगी। हमने क्या किया, हमने सौ का बीस परसेंट निकाल के ऐड कर दिया इसमें, ठीक है। इसी प्रकार दोस्तों आप क्या करना है, आपको अस्सी में क्या करना है, इसका बीस परसेंट निकालना है पहले। तो निकाले कितना आ गया आपका, आपका आ गया है सोलह। अब आपको अस्सी में क्या करना है, सोलह को जोड़ना है, ठीक है। तो आपका निकल के आ गया यहाँ पर छियानवे। अब ऑप्शन बी वाला यहाँ पर राइट आंसर होगा, ठीक है, छियानवे, ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा।
इसके बाद दोस्तों आपके लिए देखिएगा क्वेश्चन नंबर पंद्रह आपसे क्या कह रहा है। देखिए क्वेश्चन नंबर पंद्रह, यदि लागत मूल्य और बिक्री मूल्य का अनुपात नौ अनुपात दस है तो लाभ परसेंटेज ज्ञात कीजिए। देखिए दोस्तों यहाँ पर आपको लागत मूल्य और बिक्री मूल्य का अनुपात रखा है। लागत मूल्य का मतलब होता है कॉस्ट प्राइस, मतलब उसकी कीमत, ठीक है, तो सीपी कहते हैं उसे। और बिक्री मूल्य का मतलब बेचना, उसका मतलब विक्रय मूल्य। तो इनका अनुपात आपको रखा है नौ अनुपात दस, इतना रखा आपको है। अब यहाँ पर देखिए कोई चीज़ आप नौ रुपये खरीदेंगे, दस की बेचेंगे, मतलब एक रुपये का क्या हो रहा है, प्रॉफिट हो रहा है, एक रुपये का, एक का लाभ हो रहा है। निकालना है लाभ परसेंट हो जाएगा एक बटा नौ गुणा सौ। आप कहेंगे नौ क्यों आया, क्योंकि होता है प्रॉफिट अपान सी पी, क्रय मूल्य आता है, ठीक है, तो आपका इतना आएगा। इसको भी हल करेंगे आपका हो जाएगा सौ बटा नौ। देखिए नौ से काटेंगे ग्यारह निन्यानवे बचा एक बटा नौ, तो आपका आ गया है ग्यारह सही एक बटा नौ। ऑप्शन नंबर ए वाला यहाँ पर राइट आंसर होगा, ग्यारह सही एक बटा नौ परसेंट। इसके बाद दोस्तों आपके लिए सोलह नंबर प्रश्न क्या कह रहा है आपसे, समझिए यहाँ पर सोलह नंबर को कह रहा है दो संख्याओं का अनुपात चार अनुपात पाँच है, उनका मासा आठ है, उनका लासा याद कीजिए। यहाँ पर दोस्तों आपको संख्या रखी है चार अनुपात पाँच के अनुपात में, और आपको देखा है मासा कितना है, मासा इनका है आठ। मैंने आपको इससे पहले सवाल में बताया था कि मासा होता है दोनों में कामन, दोनों में कामन का मतलब होता है कि मासा निकाल लेते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर दोस्तों यहाँ पर आठ से गुणा कर देंगे, यहाँ से भी आठ से गुणा कर देंगे तो आपकी संख्याएं निकल के आ जाएंगी, ठीक है। संख्या आपकी एक निकल के आ गई ये वाली चालीस और आपकी बत्तीस, ठीक है, आठ से को बत्तीस और आपकी ये वाली आ गई चालीस। तो आपकी संख्याएं दोस्तों यहाँ पर निकल के आ चुकी हैं बत्तीस और चालीस। पूछा गया लासा ज्ञात कीजिए, लासा निकालेंगे इसका तो कितना जाएगा। लासा निकालने के लिए दोस्तों क्या करना पड़ेगा आपको, बत्तीस चालीस का निकालना लासा। देखिए दोस्तों आपका मासा तो आठ पहले से ही था, ठीक है, मासा पहले से आठ था, आपकी संख्या बची थी एक थी, चार यहाँ पर था, यहाँ पर था पाँच, तो आप इसमें इसमें गुणा कर दीजिए आठ गुणा मतलब चार गुणा पाँच, ठीक है। तो देखिए कितना हो रहा है, आठ चौको बत्तीस, बत्तीस पंच होगा एक सौ साठ, एक सौ साठ दोस्तों यहाँ पर आपका हो जाएगा। ऑप्शन नंबर डी वाला यहाँ पर राइट आंसर होगा एक सौ साठ, ठीक है दोस्तों, ऑप्शन नंबर डी वाला यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। देखिए इसके बाद सत्रह नंबर, दी गई श्रृंखला संख्या श्रृंखला में लुप्त पद ज्ञात कीजिए। अब दोस्तों यहाँ पर श्रृंखला को अच्छी तरीके से देखिएगा, आपको यहाँ पर लुप्त पद ज्ञात करना है। नोट करेंगे पहले हम लोग, देखिएगा तिरसठ, बहत्तर, इक्यासी, नब्बे निकालना है, फिर आपका है एक सौ आठ। देखिए तिरसठ से बहत्तर पर गया, इसका मतलब क्या है, यहाँ पर हमने नौ ऐड किया, आगे जाएंगे, आगे भी नौ बढ़ाया है, आगे भी नौ इसमें ऐड कर दिया है। तो सिंपल सी बात है, इसमें नौ ऐड कर देंगे तो नब्बे नौ कितना हुआ आपका निन्यानवे, और निन्यानवे में जब नौ ऐड करेंगे हो जाएगा एक सौ आठ। तो बिल्कुल सही यहाँ पर दोस्तों, लॉजिक बिल्कुल सही यहाँ पर है, आपका आंसर आएगा बी वाला, ठीक है, निन्यानवे आपका यहाँ पर आ जाएगा, ऑप्शन नंबर बी वाला यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। देखिए इसके बाद आपके लिए प्रश्न नंबर अठारह आ चुका है यहाँ पर है, फटाफट से इसको भी हल करिएगा। विषम लिखा है, दिए गए विकल्पों में से विषम संख्या को चुनिए। अब दोस्तों आपको यहाँ विषम संख्या को चूज करना है, पचानवे, एक सौ पैंतालीस, एक सौ चौदह, एक सौ बावन। अब देखिए पचानवे, एक सौ पैंतालीस, एक सौ चौदह, बावन। अगर दोस्तों यहाँ पर हम देखें कि सम विषम में तो दो सम है दो विषम है, तो वो तो हमारा लॉजिक नहीं लगेगा। दूसरा लगाएंगे यहाँ पर। अब यहाँ पर देखना है हमें कि पचानवे एक है, एक सौ चौदह है, एक सौ बावन। ये दोस्तों सभी उन्नीस के पहाड़े में आते हैं, उन्नीस पना पचानवे, उन्नीस छंगा एक सौ चौदह, उन्नीस अट्ठे एक सौ बावन। लेकिन एक सौ पैंतालीस नहीं आता है तो एक सौ पैंतालीस विषम हो जाएगा यहाँ पर एक सौ पैंतालीस। समझ गए होंगे आप लोग सवाल को अच्छे तरीके से। अब देखिए दोस्तों इसके बाद में आपके लिए क्वेश्चन नंबर उन्नीस क्या कह रहा है, प्लस का अर्थ माइनस, माइनस का अर्थ गुणा, गुणा का अर्थ भाग, भाग का अर्थ प्लस है, तो आपको इसका मान निकालना है। तो दोस्तों यहाँ पर अगर हम देखें तो यहाँ पर देखिएगा लिखा है दो, लिखेंगे दो, भाग लगा, भाग का मतलब है प्लस छः, गुणा लगा हुआ है, गुणा का मतलब है भाग छः, फिर भाग लगा हुआ है, भाग का अर्थ है प्लस का दो, तो इतना हो गया यहाँ पर, इतना तो आप समझ गए होंगे। अब दोस्तों यहाँ पर इसको सॉल्व कर देंगे हम लोग, इसको सॉल्व करेंगे हम लोग। देखिए कितना आ रहा है आपका यहाँ पर, ये भी समझ लीजिएगा आप लोग। तो दोस्तों आपका यहाँ पर हो जाएगा एक, तो जाएगा दो प्लस का एक प्लस का दो, तो आपका आ गया है पाँच, ठीक है। आपका यहाँ पर पाँच आएगा। बिल्कुल सिंपल सवाल यहाँ पर था, तो यहाँ पर कुछ नहीं करना था, सिर्फ आपको चिन्ह चेंज करके आपको हल करना था। देखिए इसके बाद में अगला प्रश्न। दोस्तों इस वीडियो को अपने दोस्तों के पास शेयर जरूर करिएगा और यहाँ पर आप बताइएगा यहाँ पर क्या आएगा, ठीक है। यहाँ पर दोस्तों आपको बताना है क्या आएगा, यहाँ पर समझिएगा यहाँ पर कौन सा लॉजिक इन्होंने यहाँ पर लगाया है जिससे कि इनका आंसर जो है यहाँ पर ये चार ऑप्शन में से कोई एक आएगा, ठीक है। आगे बढ़ता है, देखिए एच से हम लोग गए यहाँ पर, एच आठ एम होता है तेरह पर, तो आठ पाँच कितना हुआ यहाँ पर तेरह, पाँच ऐड कर दिया। आगे जाएंगे देखिए एम से गए हम लोग आर पर, तो होता है अठारह, मतलब प्लस का पाँच किया यहाँ पर भी। आगे जाएंगे हम लोग यहाँ से तो कितना भाई डब्लू पर गए तेईस पर, तो यहाँ पर प्लस का पाँच किया गया है, तो इसका मतलब यहाँ पर भी प्लस का पाँच किया गया है। अब देखिए तेईस पाँच कितना हुआ अट्ठाईस, अट्ठाईस का मतलब छब्बीस प्लस दो, बात समझिए छब्बीस प्लस दो, तो इसका मतलब क्या हुआ कि यहाँ पर दो वाला आएगा, दो का मतलब यहाँ आ जाएगा बी वाला, यहाँ पर कौन सा आएगा बी वाला आएगा स्टार्टिंग में। तो दोस्तों आपको ऐसे ही दिख रहा है यहाँ पर है ऑप्शन डी वाले आपको बी दिख रहा है, तो ऑप्शन डी वाला यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। आपको आगे चेक ही नहीं करना, ठीक है, एक ही बार में आपका निकल के यहाँ आ चुका है, तो इसका मतलब बिल्कुल सही हमारा है, ऑप्शन डी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। देखिए इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन क्या आपके लिए है, चौबीस नंबर को देखेंगे, ठीक है। शब्द लिखा है एडमिनिस्ट्रेशन में प्रत्येक अक्षर को केवल एक बार प्रयोग करते हुए कौन सा शब्द नहीं बनाया जा सकता है, कौन सा नहीं बन सकता है। यहाँ पर देखें लिखा है, देखिए एस आई, देखिए एस आई ये लिखा हुआ है, एस I T, T ये लिखा हुआ है, यू, यू ढूंढिए कहाँ पर है, यू कहीं पर भी नहीं है। दोस्तों यहाँ पर देखिएगा यू कहाँ पर है, आपको यहाँ पर कहीं पर भी यू नहीं दिख रहा है, तो इसका मतलब हुआ दोस्तों ऑप्शन नंबर ए वाला यहाँ पर राइट आंसर होगा, ठीक है। कौन सा नहीं बन सकता है, पहला वाला नहीं बन सकता है क्योंकि यहाँ पर यू है, आपके शब्द में यू कहीं पर भी नहीं है, तो ऑप्शन नंबर दोस्तों यहाँ पर ए वाला करेक्ट आंसर हो जाएगा। देखिए इसके बाद में आपके लिए क्वेश्चन नंबर बाईस निकल के आ चुका है। यहाँ पर सोचिएगा दिए गए विकल्पों में आपको दोस्तों यहाँ बताना है कि संबंधित अक्षरों को चुनिए। अब यहाँ पर आपको अक्षर चुनने हैं A C A G Z X V T. तो यहाँ पर देखिए ए यहाँ पर है और यहाँ पर आपका है जेड, तो इसका मतलब ए होता है एक पर, जेड होता है छब्बीस पर, और आपका छब्बीस और एक मिलके हो गया आपका सत्ताईस। तो इन दोनों संख्याओं का योग आपका कितना हो रहा है, सत्ताईस योग हो रहा है। आगे देखेंगे सी होता है तीन पर और एक्स होता है चौबीस पर, चौबीस तीन कितना हुआ सत्ताईस, तो ये बिल्कुल सत्ताईस इसका भी हो रहा है। आगे देखेंगे ई और वी देखेंगे, ई वी ई पाँच पर होता है, वी बाईस पर, तो इसका मतलब ये भी सत्ताईस हो रहा है। आगे देखिए जी और वी, जी और टी, जी और टी का मतलब है सात और बीस सत्ताईस, ये भी हो गया। तो बिल्कुल सही यहाँ पर है। यहाँ पर आपको देखना है कि इस वाले अक्षर का योग कितना होना चाहिए, सत्ताईस होना चाहिए। तो यहाँ पर देखिए आई होता है नौ पर, ठीक है, और होना चाहिए कितना सत्ताईस, तो इसका मतलब सत्ताईस से नौ माइनस कर देंगे तो कितना बचा है, सत्रह से नौ गया बचा आठ, अठारह। दोस्तों यहाँ पर क्या आपको पता लग गया होगा, यहाँ पर अठारह नंबर का आएगा, मतलब यहाँ पर आर आना चाहिए, क्योंकि नौ अठारह कितना हुआ सत्ताईस, तो यहाँ पर आना चाहिए आर, आर आना चाहिए। आगे देखिए के होता है ग्यारह पर, ग्यारह सत्ताईस से ग्यारह के बच्चे सोलह, सोलह पर आता है पी, ठीक है, तो आपका पी आएगा। अब दोस्तों आपको यहाँ देखिएगा ऑप्शन सी में आपको दिख रहा है आर पी एन एल, ठीक है, आर पी एन एल, तो ऑप्शन नंबर यहाँ पर दोस्तों सी वाला राइट आंसर होगा, आर पी एन एल। अब इसके बाद दोस्तों आपके लिए अगला प्रश्न क्या है देखिएगा यहाँ पर। नेक्स्ट दोस्तों क्वेश्चन आ चुका है नंबर तेईस। अब तेईस नंबर का दोस्तों आप यहाँ पर पढ़िएगा, दिए गए विकल्पों में से विषम शब्द को चुनिए। दोस्तों यहाँ पर आपको चुनना है विषम शब्द, लिखा है हृदय रोग, मनोविज्ञान, न्यूरोलॉजी और नेफ्रोलॉजी। तो दोस्तों यहाँ पर देखिएगा हृदय रोग विज्ञान है, न्यूरोलॉजी है, नेफ्रोलॉजी है, ये तीनों जो हैं ये तीनों चिकित्सा क्षेत्र से संबंधित, ठीक है, ये तीनों किससे हैं, ये तीनों चिकित्सा से संबंधित हैं, लेकिन आपका मनोविज्ञान जो है ये चिकित्सा से नहीं है, ठीक है, ये अलग है। तो दोस्तों ऑप्शन नंबर यहाँ पर कौन सा करेक्ट होगा, आपका बी वाला राइट आंसर यहाँ पर होगा मनोविज्ञान, ठीक है, मनोविज्ञान। इसके बाद दोस्तों आपके लिए कौन सा है, चौबीस नंबर है, यहाँ पर देखिएगा, यहाँ पर नीचे दी गई अक्षर श्रृंखला में रिक्त स्थानों पर अनुक्रम के अनुसार रखे जाने वाले अक्षरों का कौन सा समूह उसे पूरा करेगा। यहाँ पर आपको पूरा करना है, यहाँ पर डैश लगा हुआ है, यहाँ पर सही से देखिएगा। अब देखिए यहाँ पर, ठीक है, देखिए दोस्तों बिल्कुल सिंपल तरीके से सॉल्व करेंगे। यहाँ पर आपको एस के बाद यहाँ भरना है, ठीक है, आपको देखना है, देखिए यहाँ पर एस के बाद क्या है, एम, एस के बाद एम है, तो आप यहाँ पर एम लिख लीजिए। आगे देखिए, अब आपको यहाँ दोस्तों क्या देखना है, अब आगे आपको देखना है, यहाँ पर देखिएगा एन के बाद, एन के बाद देखिए यहाँ पर आपको देखना है क्या आएगा, ठीक है। तो देखिए एन के बाद यहाँ एक्स लिखा हुआ है, यहाँ पर भी एक्स लिखा हुआ है, तो इसका मतलब यहाँ पर एक्स आएगा, और एक्स से पहले क्या आएगा तो यहाँ पर एन आ जाएगा, ठीक है, बिल्कुल सिंपल यहाँ पर इतना हो गया है। अब आगे देखेंगे एक्स के बाद क्या आएगा, तो एक्स के बाद आपका यहाँ पर एस लिखा हुआ है, तो एस लिख लेंगे यहाँ पर, यहाँ पर भी एस लिख लेंगे, तो आपका हो गया M S S X N. देखिए दोस्तों यहाँ पर तो ऑप्शन ए वाला यहाँ पर राइट आंसर होगा M S S X N, ठीक है दोस्तों, ऑप्शन नंबर ए वाला इसके लिए करेक्ट आंसर हो जाएगा। दोस्तों अगर आप इस चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लें फटाफट से और बेल आइकन को भी प्रेस कर लें। देखें इसके बाद में आपके लिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, पच्चीस नंबर क्या कह रहा है, एक विशेष कोड में ऑल द बेस्ट के लिए छः सौ पैंतालीस, बेस्ट ऑफ लक के लिए सात सौ छियासी और द गुड लक के लिए पाँच सौ नवासी के रूप में लिखा गया है। तो इस कोड में गुड को कैसे लिखा जाएगा, तो दोस्तों इस सवाल को लगाने के लिए मैं आपको बिल्कुल सिंपल तरीका में बताऊंगा। देखिए दोस्तों यहाँ पर आपको यहाँ पर छांटना है कौन सा यहाँ पर बिल्कुल एक जैसा है। यहाँ पर दोस्तों आपको दिख रहा है बेस्ट यहाँ पर भी है और बेस्ट यहाँ पर भी है, ठीक है, एक चीज़ दिख रहा है। अब आप इसमें देखेंगे कि इसमें और इसमें क्या कॉमन मिल रहा है, तो इसमें देखिए छः छः मिल रहा है कॉमन, ठीक है, छः छः मिल रहा है कॉमन। तो देखिए दोस्तों यहाँ पर इसके लिए छः हो गया है यहाँ पर, और छः वाला यहाँ पर भी इसके लिए हो गया है, ठीक है, छः छः हो गया, बेस्ट के लिए छः हो गया है, बेस्ट के लिए छः हो चुका है, ठीक है, हटाइए इसे। आगे देखेंगे हम, अब देखिए दूसरे वाले को तीसरे वाले को, इसको भी देख लीजिएगा। अब यहाँ पर देखेंगे हम लोग, यहाँ पर देखेंगे दोस्तों हम लोग, तो हम देखेंगे यहाँ पर देखिए लिखा है लक, यहाँ पर लिखा है लक, ठीक है। अब इसमें दे दोनों देखेंगे तो दोनों में लिखा है, यहाँ पर लिखा है आठ, यहाँ पर लिखा है आठ, तो लक के लिए आपका हो गया है आठ। अब इसे भी रोक दीजिए। अब आगे बढ़ेंगे, आगे बढ़ेंगे। अब देखिए हम लोग यहाँ पहुँचेंगे आगे। अब आगे देखेंगे तो पहले वाले को देखेंगे, तीसरे वाले को देखेंगे। पहले तीसरे वाले में आपको दिख रहा है दा यहाँ पर भी है, दा यहाँ पर भी है, पहले तीसरे वाले में। तो पहले तीसरे वाले में अगर आपको दिख रहा है तो आपका पाँच यहाँ पर भी है और पाँच यहाँ पर भी है, ठीक है। अब देखिएगा यहाँ आपका कौन सा बचा है, यहाँ पर दोस्तों आपका बचा है गुड, ठीक है, यहाँ क्या बचा है, गुड बचा है यहाँ पर है, और यहाँ पर आपका बचा है नौ। तो गुड के लिए आपका क्या आएगा, आपका गुड के लिए आएगा नौ, गुड के लिए नौ आ जाएगा दोस्तों। ऑप्शन नंबर ए वाला यहाँ पर राइट आंसर होगा, नौ आपको दिख रहा है यहाँ पर, तो ऑप्शन ए वाला यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। देखिए इसके बाद आपके लिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, एक पुरुष की ओर संकेत करते हुए रीना ने कहा। देखिए किसने कहा, रीना ने कहा, और किसके लिए कहा, एक पुरुष की ओर संकेत करते हुए क्या कहा है, यह मेरी दादी की, तो रीना की दादी, ठीक है, रीना की दादी, तो यह लिखा यह मेरी दादी की इकलौती संतान, दादी की इकलौती संतान, और इकलौती संतान का कौन है, पुत्र है। अब यहाँ पर समझिए बात को, यहाँ पर बात समझा कि रीना की दादी और दादी की इकलौती संतान, इसका मतलब रीना के ये कौन होंगे, रीना के पिताजी की बात की जा रही है यहाँ पर, ठीक है, रीना के पिताजी की यहाँ बात की जा रही है, ठीक है। अब यहाँ पर समझिएगा कि इस पुरुष का ये मतलब संतान, मतलब आप देखिए दादी का ये पुत्र है एक, मतलब यहाँ पर संतान लिखा हुआ है, इसका मतलब है कि दादी का लड़का और उनका लड़का और ये लड़की, तो इसका मतलब ये दोनों जो है आपस में कौन होंगे, भाई बहन होंगे, ठीक है, ये दोनों आपस में होंगे भाई बहन। अब भाई बहन की बात कीजिए, अब यहाँ पर देखेंगे हम लोग पूछा क्या गया है, वह पुरुष रीना से किस प्रकार संबंधित है, मतलब वह पुरुष रीना का कौन है, तो वह पुरुष रीना का भाई है, तो ऑप्शन नंबर बी वाला यहाँ पर राइट आंसर होगा भाई, ठीक है, ऑप्शन बी वाला यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। देखिए इसके बाद सत्ताईस नंबर, लुप्त संख्या ज्ञात कीजिए। लुप्त संख्या ज्ञात करनी आपको यहाँ पर है, यहाँ पर आपको दोस्तों थोड़ा सोचना पड़ेगा। देखिए यहाँ पर लिखा है, स्टार्टिंग करेंगे हम लोग एक से, कि यहाँ पर एक लिखा हुआ है, और आगे देखेंगे तो लॉजिक यहाँ से लगाना पड़ेगा, यहाँ पर इसके आगे लिखा है चार, तो एक से चार कैसे आया हमें ये सोचना है। तो अगर हम एक में चार से गुणा कर दें, ठीक है, एक में चार से गुणा कर दें तो आपका चार आ जाएगा, बिल्कुल सही है। यहाँ पर आपको देखना लिखा है छः, आगे लिखा है चौबीस, ठीक है। अगर यहाँ पर भी अगर हम चार से गुणा कर दें, चार छः हो जाएगा चौबीस, बिल्कुल सही दोस्तों यहाँ पर है। आगे देखिए यहाँ लिखा है दो, यहाँ पर लिखा आठ, इसका मतलब दो छक्कू आठ, तो यहाँ पर बिल्कुल सही है। अब देखना हमें है कि यहाँ पर नौ लिखा है तो यहाँ पर क्या आएगा। अब अगर यहाँ पर हम लोग कुछ रखेंगे उसमें चार से गुणा करेंगे तो नौ हमारा नहीं आ सकता है। तो दोस्तों यहाँ पर नौ से नौ में हम चार से गुणा कर देंगे, ठीक है। तो नौ चौक कर देंगे, हो जाएगा आपका छत्तीस। तो ऑप्शन ए वाला यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा छत्तीस, ठीक है दोस्तों। ऑप्शन नंबर ए वाला यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। देखिए इसके बाद आपके लिए अगला प्रश्न आ चुका है। अगला प्रश्न आपसे क्या कह रहा है उसे भी समझिएगा। कह रहा है निम्नलिखित में से कौन से आकृति उत्तर आकृति प्रश्न के आकृति के प्रतिरूप को पूरा करेगी। यहाँ पर आपको देखना है, यहाँ पर आपको चार आकृतियाँ रखी हैं, तो यहाँ पर देखिएगा ये इस प्रकार से आपका यहाँ पर हो जाएगा, इस प्रकार से, और आपका ये वाला इस प्रकार से हो जाएगा, ठीक है। तो आप समझिए इस प्रकार से होगा और आपका इस प्रकार से हो जाएगा। ऑप्शन देख लेते हैं हम लोग यहाँ पर। ऑप्शन देखेंगे तो यहाँ पर राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए वाला, ठीक है। ए वाले में आपको दिख रहा है तो ए ऑप्शन इसके लिए करेक्ट आंसर हो जाएगा। दोस्तों अगर आप airforce y group की तैयारी कर रहे हैं, अच्छी तरीके से करना चाहते हैं, तो हमारे चैनल पर airforce y group के लिए लगभग तीन सौ मॉक टेस्ट पढ़ा दिए जा चुके हैं, जो आपको चैनल की प्लेलिस्ट में मिलेंगे। आप वहां से जाकर सभी मॉक टेस्टों को सॉल्व करें और पेपर में अपना अच्छा स्कोर कर सकते हैं। देखो दोस्तों इसके बाद आपके लिए यहाँ पर है मिरर इमेज, ठीक है। मिरर इमेज बताना आपको है, मिरर मिरर इमेज तो यहाँ पर देखेंगे हम लोग, यहाँ पर देखिएगा इस प्रकार से हो जाएगा ये, और आपका जो आपका इस प्रकार से वो आपका इस प्रकार से हो जाएगी लाइन, ठीक है। और आपका ये काला पार्ट है आपका ये वाला इस प्रकार से होगा। ऑप्शन यहाँ पर होगा सी वाला करेक्ट, ठीक है। सी वाला आंसर इसके लिए राइट आंसर हो जाएगा। देखिए लास्ट क्वेश्चन यहाँ पर आ चुका है और यहाँ पर आपको बताना है ये वाली आकृति आपको किसमें दिख रही है। तो आप देखिए यहाँ पर ऑप्शन बी को चेक करिएगा। बी वाले आपको दिख रहा है एक लाइन है और इस प्रकार से आपका है, ठीक है, ये है इस प्रकार से। तो दोस्तों ऑप्शन नंबर यहाँ पर कौन सा होगा करेक्ट, बी वाला करेक्ट आंसर हो जाएगा। इस प्रकार से दोस्तों आपके तीस प्रश्न बिल्कुल अच्छी तरीके से सॉल्व हो गए हैं। अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक जरूर करें और दोस्तों अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी प्रेस कर लें।